हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर DataFlair पाइथन के इस फ्री कोर्स में, जहाँ बात करेंगे आज हम लोग one of the most awaited concept graphical application के बारे में कि सर ग्राफिकल एप्लीकेशन कैसे डिजाइन होगी। अभी तक हमने जो रिजल्ट देखे वो बड़े बोरिंग से कंसोल पे रिजल्ट देखे हैं कि हमारे जो भी रिजल्ट आ रहे हैं वो कंसोल स्क्रीन पे आ रहे हैं, है ना। देखा अभी आपने कि मान लो मैं कोई भी एक प्रोग्राम रन कर लेता हूँ, whatever the program is this. मान लो मैंने ये फिबोनाची सीरीज का प्रोग्राम रन कर दिया, तो यदि मैं इसको रन करता हूँ sir, so I get the limit, मैंने लिमिट दी 10, तो मुझे फिबोनाची सीरीज मिल रही है, but this result is in console screen. और यही कहलाती है सीयूआई एप्लीकेशन, जो भी हमने बात की थी कि कैरेक्टर यूजर इंटरफेस, कि जो भी डेटा आ रहा है वो कैरेक्टर फॉर्मेट में आ रहा है। लेकिन अगर मुझे यही रिजल्ट ग्राफिकल फॉर्मेट में चाहिए, मैं चाहता हूं कि सर मैं यूजर से डेटा एंटर करूं लेकिन ग्राफिकल फॉर्मेट में, तो अभी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा ग्राफिकल एप्लीकेशन क्या होती है, जीयूआई सीयूआई एप्लीकेशन क्या होती है। हमें हमारे खुद के कैलकुलेटर बनाना है सर, मुझे मेरा नोटपैड क्रिएट करना है, मुझे मैंने मेन्यू ड्रिवन, मेन्यू ड्रिवन एप्लीकेशन बनानी है, तो सारी बातें करेंगे, लेकिन शुरुआत थोड़ी सी धीमे से करते हैं कि एक बार पहले एक जीयूआई एप्लीकेशन का लुक एंड फील कैसा होता है उसको देखते हैं, और पहली अपनी जीयूआई एप्लीकेशन हम क्रिएट करते हैं। तो यहां पर हमने क्या किया, सबसे पहले एक पाइथन फाइल क्रिएट की और इसका मैंने नाम रख दिया टेस्ट जीयूआई डेमो के नाम से, टेस्ट जीयूआई डेमो। ये हमारी पहली जीयूआई एप्लीकेशन हम बना रहे हैं। तो जैसे मैंने आपको बोला था कि पाइथन में अगर आपको जीयूआई एप्लीकेशन डिजाइन करना है तो one of the most usable module is Tkinter module, जिसको आप किंटर भी बोल सकते हैं, राइट। तो हमने क्या किया, यहां पर सबसे पहले उस मॉड्यूल को इंपोर्ट किया, Tkinter, from Tkinter import star, मैं एक साथ उसके सारी क्लासेस, मेथड सब कुछ इंपोर्ट कर रहा हूं, राइट। अब यहां पर आपको याद है मैंने आपको बोला था कि आपको सबसे पहले डिजाइन करना है अपना रूट, अपना container. Okay, first you need to design your container. आपको अपना रूट डिजाइन करना है और उस रूट को डिजाइन करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक, वो है एक क्लास की, जो कि इसी Tkinter मॉड्यूल की क्लास है, TK, TK class, right. This class will create a root for you. तो आपको इस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो माने, मान लो मैंने इसका ऑब्जेक्ट बना लिया माय रूट के नाम से। तो जैसे ही मैंने इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, आप देखिए कितनी शानदार और कितना इजी वे में पाइथन ने हमें ग्राफिकल एप्लीकेशन क्रिएशन का ऑप्शन दिया है। जैसे ही मैंने इस क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, मेरे लिए एक रूट रेडी हो गया, मेरी एक फ्रेम रेडी हो गई। मैंने आपको बोला था ना, एक रूट फ्रेम हो सकती है। रूट मतलब योर कंटेनर। ये कंटेनर जो होता है, कंटेनर मतलब जिस पर अब हम कंपोनेंट रखेंगे। जैसे हमारे घर में जो दीवार होती है वो हमारा कंटेनर है, वॉल, फिर हम उस पर कंपोनेंट रखते हैं, इमेज लगा देते हैं, बोर्ड लगा दिया, कोई कुछ आर्टिकल खरीद के लाए तो वो लगा दिया, मतलब व्हाटएवर। तो जब आप कोई भी ग्राफिकल एप्लीकेशन पाइथन में बनाते हैं तो first you need to create a container, और ये मेरा कंटेनर रेडी हो गया। लेकिन सर इस कंटेनर को शो कैसे करेंगे? तो आप देखिए, एक अभी अगर मैंने इसको रन किया, sir do not find any answer कि मेरे सामने कोई कंटेनर आएगा, सी this one, लेकिन उसने कंटेनर बैकग्राउंड में रेडी किया है, but to display this container, कि वो जो कंटेनर है उसको मुझे जब तब तक डिस्प्ले करते रहना है जब तक कि मैं खुद उस कंटेनर को या मेरा जो फ्रेम है उसको क्लोज ना कर दूँ, राइट। तो यहाँ पर हमें इस माई रूट की एक मेथड कॉल करनी पड़ेगी, मेन लूप। ठीक है, this main loop method will display the container till you will not close it. जब तक आप उसको क्लोज नहीं करेंगे कंटेनर शो करता रहेगा, मतलब आपकी फ्रेम जो है, let's see. और आप देखिए जैसे ही मैंने इसको रन किया, I will find this container in front of me. ये, ये मेरा डिफॉल्ट कंटेनर है जो डिफॉल्ट साइज के अभी मुझे मिला है। अभी हम इसकी साइज भी सेट करेंगे, सारी बातें एक बार कॉन्सेप्ट स्टेप बाय स्टेप देखते जाएँ। तो सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले हमने टीके क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया माई रूट के नाम से, और उस माई रूट से हमने इसकी मेथड कॉल करी main loop. So this main loop method is actually responsible to display the container. तो यदि मैंने इसको रन किया, see this one, now this container is in front of me. ये मेरा कंटेनर आ गया, ये मेरा फ्रेम आ गया, ये मेरा बेस आ गया। अब इस बेस को थोड़ा सा लुक एंड फील अच्छा बना लेते हैं, राइट। तो यदि इसकी साइज आपको अपने हिसाब से सेट करनी है कि सर मैं चाहता हूं कि ये तो बाय डिफॉल्ट साइज का आ रहा है, पर अगर आपको इसकी साइज अपने हिसाब से सेट करनी है तो इनसाइड दिस माई रूट, मतलब सुनना, इसको क्रिएट करने से लेके मेन लूप के बीच में आप इसको जो, जो भी आपको इसमें लुक एंड फील चेंज करना है वो सारी तैयारी आप इसके बीच में करें। मतलब ये आपका कंटेनर रेडी हुआ, ये आपका फ्रेम रेडी हुआ, ये आपका रूट रेडी हुआ, या आपने उसको डिस्प्ले कर दिया। लेकिन उसके पहले उसमें क्या-क्या चेंजेस करना है, तो मैंने कहा सर मुझे इसका जो साइज है वो चेंज करना है, विड्थ और हाइट मुझे चेंज करनी है, तो मैंने लिख दिया my root dot, there is a method called geometry, geometry method. ठीक है, ये जो जियोमेट्री मेथड है ये आपसे क्या मांगेगी, ये आपसे मांगेगी विड्थ और हाइट, कि आपको कितने बाय कितने का अपना फ्रेम रेडी करना है। तो मान लो अगर मैंने इसको दे दिया 400, अब यहाँ ध्यान रखना आपको यहाँ पर एक्स देना है, वो भी जो भी आप विड्थ हाइट दोगे that is in double quotes, लेकिन बाय डिफॉल्ट गलती से कई बार बच्चे उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं ना, multiply, it is not multiply actually, it is small x. तो हमने क्या लिख दिया 400 by 300, but it is in double quotes.
है ना? Don't use multiply here and not in capital small x. तो ये आपने बता दिया कि आपका मतलब ये जो है एक्चुअली आपने बता दिया आपकी विड्थ कितनी होगी और आपकी हाइट कितनी होगी। ठीक, तो यदि मैं अब इसके बाद अपने कंटेनर को या अपनी फ्रेम को देखता हूं तो सी दिस वन, अब ये 400 बाय 300 मुझे इतनी साइज का दे रहा है। यदि मान लो मैंने इसको 300 से सपोज इसको कर दिया मैंने 700, सी दिस वन, हाइट बढ़ गई इसकी। ठीक है, यदि मैंने इसको 400 से कर दिया मान लो 700, तो इसकी विड्थ चेंज हो जाएगी। सी दिस वन, ये मेरा कंटेनर रेडी है। मैं आपको बताता हूं, देखो क्या होता है एक्चुअली बेस क्या होता है। आप कभी भी जैसे मान लो मैंने यहां पे अगर कुछ चेंजेस करे हैं, ठीक, मान लो अगर ये मैंने कुछ चेंजेस करे, ओके, और अब मैं अगर यहाँ पे एग्जिट करता हूं तो ये मुझसे पूछ रहा है ना आर यू कंफर्म एग्जिट, तो जरा इसको ध्यान से देखो, ये पीछे जो है ये क्या है, ये आपका बेस है, ये आपका रूट है, और इसके ऊपर ये लेबल है, ये दो बटन है, ये चेकबॉक्स है, ये इमेज है। तो इन सबको लाने के लिए पहले बैकग्राउंड में मुझे फ्रेम लाना पड़ा ना बेटा। तो ये जो आप एप्लीकेशन डिजाइन कर रहे हैं जीयूआई एप्लीकेशन, इसी को हम डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी कहते हैं। It is also called desktop application. हम ऐसी ही जीयूआई एप्लीकेशन आगे वेब बेस्ड भी बनाएंगे, यूजिंग पाइथन हम आगे वेब बेस्ड एप्लीकेशन भी बनाएंगे, लेकिन वहां पर हम डीजैंगो को यूज करेंगे। ये जो एप्लीकेशन अभी हम बना रहे हैं ये डेस्कटॉप एप्लीकेशन है, this is for desktop application, right. ये विंडोज बेस्ड एप्लीकेशन है, ये कोई इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन नहीं है, ये एक सिंगल सिस्टम यूजर एप्लीकेशन है। ठीक है, तो ये समझ में आया। तो अब ये जो फ्रेम है आपकी, ये फ्रेम आपकी 700 बाय 700 की हो गई। आप विड्थ हाइट कम कर सकते हैं इफ यू वांट. मैंने इसको बोल दिया सपोज 500 बाय 500, तो ये मेरी फ्रेम ये आ गई आपकी विड्थ और हाइट 500 बाय 500, राइट। लेकिन अब यहां पर आप देखो, मैं ये चाहता हूं जब ये फ्रेम आ रही है तो सर मुझे यहां पर ये टीके लिखा हुआ आ रहा है, जबकि ये फ्रेम पर ये टाइटल है, actually this is the title. तो ये टीके डिफॉल्ट आ रहा है, मुझे इसका टाइटल चेंज करना है। तो यहां पर आपको माई रूट में you will get a method title method. ठीक है, यदि मैंने टाइटल में लिख दिया सपोज, सपोज करो मैं ये लॉगिन एप्लीकेशन बना रहा हूं, तो मैंने लिख दिया एम्प्लॉय, या एम्प्लॉय के लिए बना रहा हूं तो मैंने लिख दिया employee login application, employee login application. तो इससे क्या होगा, जब ये आप लिखोगे so you will get this is what the employee login application, ये आपको अपना टाइटल मिल गया। अब आपको लगता है कि आपको ये साइड में इमेज है, सर मुझे इमेज भी चेंज करना है, तो ये जो इमेज है actually this is basically a icon image, ये आपकी आइकॉन इमेज है। ठीक है, तो इस आइकॉन इमेज को लाने के लिए आपको सबसे पहले एक आइकॉन इमेज डाउनलोड करनी पड़ेगी, और अगर आपकी मशीन पे ऑलरेडी आइकॉन इमेज है देन इट इज ओके। अभी देखो आप, मैंने ये डाउनलोड करके रखी हुई है टू डॉट आई सी ओ, ये मेरी आइकॉन इमेज है दिस वन. ये मैं लाना चाहता हूं अपने इमेज प्लेस पे, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, माई रूट डॉट Icon W N W M underscore icon bit bitmap, this is what the method, ठीक है। तो इस मेथड को आपको क्या देना है, इस मेथड को आपको वो इमेज देनी है जो आपको वहाँ लेके आनी है रूट पे। तो मैंने इमेज कौन सी है मेरी, two dot I C O and it is in string format, ठीक। तो यदि मैं अब इसको रन करता हूं तो see this one, now this image is change. अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो ये इमेज जो है, now this image is change. हम इसको भी रिसाइज भी कर सकते हैं, you can also resize this frame, आप इसको रिसाइज करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। सी this one, ये, और ये जो इमेज है ये इमेज आपकी चेंज हो गई। बात समझ में आ रही है? तो ये जो अभी हम बात कर रहे हैं ना, ये एक्चुअली अभी हम केवल जो हमारी फ्रेम आई है, जो हमारा रूट आया है, उस रूट को लुक एंड फील चेंज करने की बात कर रहे हैं कि what is the root basically, आपका बेस, आपका कंटेनर। डेस्कटॉप एप्लीकेशन के लिए आपका कंटेनर क्या है, जिसको हम रूट बोल रहे हैं यहाँ पे। तो रूट को अगर आपको साइज सेट करनी है then we have a geometry method, title set करना है then we have a title method, आपको इमेज लेके आनी है और मेन लूप जो है वो इसको डिस्प्ले करने के लिए। अब यदि आपने देखा अभी मैं इसकी जो विड्थ और हाइट है उसको चेंज कर पा रहा हूं, मतलब मैं उसको I can drag, मतलब, सी this one, मैं आपको रन करके बताता हूँ चीजें क्या होता है, प्रैक्टिकली ज्यादा अच्छे से समझ में आती है। ये मैं इसकी साइज अभी इस तरीके से चेंज कर पा रहा हूं, पर मैं चाहता हूं कि सर मुझे इसकी मैक्सिमम और मिनिमम हाइट जो है वो फिक्स रखना है, राइट। तो यदि आपको लगता है कि आपने एक बार आपका इमेज सेट कर ली 500 एट 500, तो ना उसको मैं मिनिमाइज कर पाऊं ना मैं उसको मैक्सिमाइज कर पाऊं, राइट। तो यदि मुझे इसकी साइज को सेट करना है, राइट, तो we call a method my root dot max underscore size, और यहां पर आपने दे दिया विड्थ कॉमा हाइट, कि आपको विड्थ कितनी रखना है और मैक्सिमम हाइट कितनी रखना है। तो आपने बोल दिया सर मुझे मैक्सिमम विड्थ जो है वो सपोज 700 रखना है और मैक्सिमम हाइट जो है वो सपोज 400 रखना है या 700 रखना है, ठीक है। तो ये आपने बता दिया विड्थ और हाइट कि मैक्स साइज आपकी कितनी होगी। तो सी this one, अब मैं इसको इससे ज्यादा, ये देखो आप छोटा कर रहा हूं लेकिन मैं बड़ा नहीं कर पाऊंगा विड्थ और हाइट में, ठीक। ये मैं अगर इसको ड्रैग भी कर रहा हूं तो ये मैक्सिमम 700 से ज्यादा मैक्स साइज सपोर्ट नहीं करेगा। और सिमिलरली यदि मैंने लिख दिया my root dot min size, minimum size, तो मिनिमम साइज भी आपने सेट कर दी कि 500 कॉमा 500, विड्थ 500, जो मेरी साइज है बस वही मुझे, या मिनिमम चलो अपन कर देते हैं इसको 400 बाय 400। तो आप देखो अब मैं इसको अगर रन करता हूं तो मैं अगर इसको मिनिमाइज करूंगा तो you can not minimise lesser than this, और ना इसको 700 से ज्यादा बढ़ा पाओगे आप।
तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि कैसे हम एक फ्रेम को या हमारा कंटेनर को किस तरीके से सेट करेंगे, कैसे उस पर टाइटल लेके आएँगे। बात समझ में आ रही है? कैसे उस पर टाइटल लेके आएँगे, किस तरीके से हम उसका आइकॉन इमेज लेके आएँगे। ओके, तो ये अभी हमने देखा केवल एक कंटेनर को कैसे रेडी करना है, how to ready the container, how to ready the root for our application. और एक बार अगर ये रूट रेडी हो गया, अब इस पे मुझे क्या करना है, अब इस पे मुझे लेबल लेके आना है। समझ में आई बात? अब इस पे मुझे लेबल लेके आना है, इस पर मुझे चेक बॉक्स लेके आना है, मुझे टेक्स्ट बॉक्स लेके आना है। तो सारी बातें करेंगे लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में। तो पहले आप इतना एक बार प्रैक्टिकल रन करके देखिए, चीजों को समझिए कि कैसे हम अपनी एक फ्रेम रेडी कर सकते हैं। हालाँकि बहुत छोटा सा टास्क रहेगा अब आपके लिए, क्योंकि मुझे चीजों को समझाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ, लग रहा था यहाँ पे, क्योंकि आपको तो टाइप करना है केवल। ठीक, तो सबसे पहले हमने क्या देखा, टीके इज अ क्लास जो हमारे लिए रूट रेडी करेगा। Once my root is ready, so that मैं इसमें ज्योमेट्री सेट कर सकता हूं, मतलब कितने बाय कितने की मुझे कंटेनर चाहिए, उसकी मैक्सिमम साइज मिनिमम साइज कितनी होगी, उस पर टाइटल क्या रखना है, उस पर इमेज कौन सी लेके आना है, और main loop, this is the method वो is basically responsible to display the container. कि आपका जो भी कंटेनर है उसको डिस्प्ले करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, मेन लूप की। तो आई होप आपको चीजें समझ में आ रही है और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, ग्राफिक्स है तो मजा आने वाला है। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में इस पे कंपोनेंट ऐड करने के लिए कि अब इस पे मैं लेबल लेके आएँगे, टेक्स्ट बॉक्स लेके आएँगे, बटन्स हम लेके आएँगे, इमेजेस हम लेके आएँगे, अरे सारी कहानी लेके आएँगे, लेकिन नेक्स्ट क्लास में लेके आएँगे। ठीक, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.